श्री राधे वक्तो आज हम सीता नवमी की बात कर लेते हैं इससे पहले मैं कुछ बोलूँ आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए तो मैं बताते हूं आपको के सीता नवमी वैसाक मास की शुकल पक्ष की नवमी को बनाया जाता है और ये सीता जी को सीता जी का जर्म दिन माना जाता है इस दिन सीता जी की अराधना और प्रातना किया जाते है और सीता जी ने जो की मतलब हल चलाते वक्त धर्ती से जर्म लेया था तो वक्त धर्ती को मतलब इस दिन प्रणाम किया जाता है और सीता जी की मंदिरों में जाके जाते हैं जो कि राम जी का जन्म चैत मास की नवमी को पढ़ता है जो हम दुरगा नवमी में मनाते हैं उसके ठीक एक महीने बाद वैसा मास की नवमी पर ठीता जी का जन्म दिन मनाया जाता है और ये आयुद्या में और बिहार में और भी मतलब बहुत सारे स्टेट हैं वहां यह बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है